So hey guys and welcome back to my channel दोस्तों। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यू ट्यूटोरियल जो अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पे देखो ये वीडियो, ये वीडियो है FLASH WARNING वाली वीडियो जो अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रही है। इंस्टाग्राम रील्स पे भी इसको आप अपलोड करोगे तो आपके बहुत अच्छे लाइक्स और फॉलोअर्स भी बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वीडियो को बनाना कैसे है, उसको पूरा एडिट कैसे करना है, तो उससे पहले यहाँ पे हम सीख लेते हैं वीडियो को रिकॉर्ड कैसे करना है। तो यहाँ पे चलो मैं आपको गैलरी में जाके आपको वीडियो को दिखा देता हूँ मैंने कैसे वीडियो को रिकॉर्ड किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऐसी वीडियो को बनाया था, आपको भी ऐसे एक्टिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने नॉर्मली ऐसे एक्टिंग करी थी, आप कैसे भी एक्टिंग कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पे लगाना है आपको इमेज, पीएनजी इमेज, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे एक्टिंग कर लेना, ठीक है। उसके बाद आप करना क्या है, जैसे आप देखो हाथ रखते हो ना अपने फेस पे, ये यहाँ पे, ठीक है, जैसे आप हाथ रखते हो ना अपने फेस पे यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐसे आपको वीडियो को पॉज कर देना है। और पॉज करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आ जाना है पिक्सार्ट ऐप के अंदर। यहाँ पे आपको पिक्सार्ट ऐप की ज़रूरत पड़ेगी और एक VN app की ज़रूरत पड़ेगी और एक मेगा फ़ोटो प्रो है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं अपन पिक्सार्ट ऐप के अंदर। पिक्सार्ट ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और जो आपने स्क्रीनशॉट लिया है उसको यहाँ पे आपको ले लेना है, ठीक है। आपको लेने के बाद यहाँ पे आपको टूल पे जाना है, क्रॉप पे जाना है और इसको आपको क्रॉप कर देना है इतना, ठीक है। क्रॉप करने के बाद यहाँ पे आपको images पे जाना है और आप कोई से भी मॉन्स्टर का फ़ोटो ले सकते हो। तो यहाँ पे ज़ॉम्बीज़ मैंने ले लिया है, तो यहाँ पे देखो मैं एक ये ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप कैसे भी आप images को ले लेना। images को लेने के बाद उसको आपको पीएनजी में कन्वर्ट करना है। जैसे देखो मैंने इसको पीएनजी में कन्वर्ट कर रखा है, तो आप पीएनजी में कन्वर्ट करने के लिए आप background eraser app का यूज़ कर लेना। ये background eraser app है, ठीक है। तो आप कोई सी भी मॉन्स्टर वाली इमेज को लोगे, लेने के बाद क्या करना आप, जैसे ये इमेज है, जैसे ये इमेज है इसको मैं लेता हूँ, उसके बाद डन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद ऑटो पे जाने के बाद आप पी-, पीछे का जो वाइट वाइट है वो पूरा हट जाएगा, ठीक है। ऑटो पे जाना और यहाँ पे आप, ठीक है, इसको रिमूव कर देना आप पीछे का बैकग्राउंड, और डन पे क्लिक करके आप यहाँ पे इसके देख लेना, एक दो पे क्लिक करके यहाँ पे आपको कितना इसको रिमूव करना है पीछे का, ठीक है, और सेव पे क्लिक कर देना। ऐसे आपको बाकी के जो पिक्स है ना उनको आपको ऐसे पीएनजी में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। तो ये तो आप कर ही लोगे। उसके बाद आप क्या करना, पिक्सार्ट ऐप के अंदर वापस जाना और आप जो images लगाना चाहते हो ना, जो जो भी आपने अभी background eraser app से इरेज किए उनको यहाँ पे आपको लगाना है, ठीक है। तो उनको लगाने के लिए जैसे मैं एक यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है, एक यहाँ लगा देता हूँ। लगाने के बाद इसको मैं थोड़ा सा इसे इरेज करूँगा ऊपर से, तो इसको मैं इतना इतना इरेज कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ये थोड़ा रियल में लगे, ठीक है।
उसके बाद डन राइट पे क्लिक कर देता हूँ, एक लग गया। उसके बाद हम यहाँ पे सेकंड और लगाते हैं, एड इमेज पे जाते हैं। यहाँ पे हम इस बार ये वाला लगाते हैं, इसको भी मैंने पीएनजी में कन्वर्ट कर लिया था। उसके बाद इसको अपन लगाते हैं यहाँ पे ऊपर, ठीक है, डन कर देते हैं। उसके बाद वापस इमेज पे जाते हैं और यहाँ पे हम एक और लगाते हैं ये वाला, ठीक है। तो ऐसा आप पीएनजी में लगा, पीएनजी में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद हम इरेज पे जाते हैं और यहाँ पे हम इसको ऐसे इरेज कर देते हैं। तो आप जो भी images लेना चाहते हो मॉन्स्टर की या फिर स्पाइडरमैन, बैटमैन, जो भी आप लगाना चाहते हो ऐसे लगा लेना, images को ऐसा डिज़ाइन कर लेना। उसके बाद आप करना क्या, राइट पे क्लिक करना और डन कर देना और इस इमेज को आप क्या करना, सेव कर देना, ठीक है, गैलरी में सेव कर देना। उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पर मेगा फ़ोटो प्रो के अंदर। तो इसके अंदर अपन चलते हैं। चलने के बाद यहाँ पे आपको करना है एक बार ऐसे टैप कर देना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे इफेक्ट के अंदर जाना है। इफेक्ट में जाने से पहले यहाँ पे आप सेटिंग पे जाना। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको देखो सेकंड नंबर पे दिखेगा इमेज और वीडियो लाइब्रेरी, इस पर आप क्लिक कर देना और आपने जो फ़ोटो अभी बनाया है उसको आपको यहाँ पे आपको ले लेना है, ठीक है। ये फ़ोटो हमने ले लिया। उसके बाद हम राइट पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इफेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, इफेक्ट पे आप जाना और यहाँ पे आप ऐसे स्क्रॉल इधर की तरफ करना, एक बार और, एक बार और, ठीक है, ऐसा आप करना तो यहाँ पे आपको ये एक इफेक्ट दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको ये वाला इफेक्ट दिखेगा फोर्थ नंबर पे, इस पे आप क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखो ये यहाँ पे आपको नीचे बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे ये, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आप रेड वाला लगाना है, आप चाहो तो और दूसरा भी लगा सकते हो। अब रेड वाला लगाने के लिए आप करना क्या है, ऐसे फिंगर को ऐसे रखना, उसके बाद आप नीचे की तरफ इसको ऐसे रेड पे ले जाना, ठीक है, तो ये रेड वाला आ जाएगा, ठीक है। अब इसको आपको ऐसे चल स्पीड में दिखाना है तो आप ऐसे ऊपर की तरफ करोगे ना तो देखो ये स्पीड में आता जाएगा, ठीक है। आपको कितना स्पीड में दिखाना है ऐसे आप रख लेना, ठीक है। और नीचे की तरफ ऐसे स्क्रॉल करोगे तो आप ये कम होता जाएगा, ठीक है। तो आपको इसको इतना स्लो में दिखाना है, हाँ हम इसको इतना दिखाई दें, ठीक है। अगर आपको दूसरा इफेक्ट लगाना है, आपको जैसे ये वाला लगाना है तो आप एक बार ऐसे फिंगर को ऐसे लेना और नीचे की तरफ उस इफेक्ट पे ले जाना, ठीक है, तो आपका चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे रेड वाला ही रहने देते हैं, ऐसे फिंगर पे टच करके उस इफेक्ट पे जाते हैं रेड वाले पे और ये रेड वाला आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम इसकी स्पीड को ऐसे बढ़ा देते हैं इतना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, इस वीडियो को आपको रिकॉर्ड करना है, ठीक है। रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पे हम वीडियो पे जाते हैं अपन, इस वीडियो पे क्लिक करना और आप
वीडियो वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको रेड वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक जैसे करोगे तो आपकी वीडियो देखो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। इसको आपको 10 सेकंड तक रिकॉर्ड करनी है, 10 या 12 सेकंड। उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी
आपकी वीडियो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी वीडियो गैलरी में सेव हो चुकी है, यहाँ पे वीडियो हो चुकी है गैलरी में सेव, ठीक है।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना है कि आपको लास्ट काम करना है, यहाँ पे आपको आना है VN app के अंदर। अब VN app के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और आपको फर्स्ट वाली वीडियो को लेना है जो आपने पहले बनाई थी, ठीक है। तो यहाँ पे हम वीडियो को ले लेते हैं। तो हमारी ये है वो वीडियो। अब इसको हमको क्रॉप करना है, तो इसको हम पहले क्रॉप कर देते हैं, जहाँ से हम एक्टिंग करना स्टार्ट करते हैं, ये यहाँ पे इसको हम ऐसे स्प्लिट कर देंगे, ठीक है। और इसको हम एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। इसको हम चलाते हैं। चलाने के बाद जैसे आप हाथ रखते हैं बस यहाँ पे आपको रुक जाना है और आपको स्प्लिट कर देना है, ठीक है। और ये जो पार्ट है एक्स्ट्रा इसको हमको डिलीट कर देना है और जो इसका वाटर मार्क है इसको भी हमको डिलीट कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको साउंड को ऐड करना है, तो आप क्या करना, टैप टू ऐड म्यूज़िक पे जाना, म्यूज़िक पे जाना और आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना और जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है साउंड का, तो आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आप क्लिक करना तो आपका ऐड हो जाएगा आपका सॉन्ग, ठीक है। सॉन्ग ऐड होने के बाद यहाँ पे आपका सॉन्ग आ जाएगा, उस पर उस पर आपको क्लिक कर देना है चूज़ पे और आपको राइट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपका जो सॉन्ग है वो यहाँ पे आपका लग जाएगा, ठीक है। आप इसकी लेंथ को भी बढ़ा देना। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वीडियो पे जाना है और आपने जो स्क्रीन रिकॉर्ड की है उस पर आपको क्लिक करके इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंपोर्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे आप रिकॉर्ड कर लेना, ऐसे आप एडिट कर लेना। उसके बाद आप वीडियो को चलाना और साउंड के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप इसको एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी वीडियो बन चुकी है पूरी। अब जहाँ तक आपकी वीडियो है, जहाँ तक साउंड है, वहाँ तक आपको इसको रखना है। एक बार इसको अपन सुन लेते हैं।
वीडियो बन जाएगी आपकी, ठीक है। आपकी वीडियो रिकॉर्ड होकर आप देख सकते हो ऊपर यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है।
ठीक है, तो हमारी वीडियो एकदम परफेक्ट बनी है और अच्छी बनी है। यहाँ पे हमारा साउंड भी यहाँ पे लग चुका है। आपको इस वीडियो का जो साउंड है, आप आपकी वीडियो का, इसको आपको ऐसे बंद कर देना है, ठीक है। ऊपर हमारा साउंड लग ही चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके साउंड के अकॉर्डिंग इसको सेट करने के बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना है। तो ये हमारी वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो रही है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो को बनाना बहुत ही सिंपल तरीका है। तो I hope आपको ये वीडियो पूरी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो यार लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं अपन अब नेक्स्ट वीडियो में।